नया नियोजन नीति जिस पर रमेश हांसदा की ओर से Jharkhand हाईकोर्ट में एक मामला दर्ज किया गया है। मामला क्या था? Jharkhand सरकार ने नया नियोजन नीति में जो Jharkhand राज्य में अवस्थित से किसी शैक्षणिक संस्थान से दसवीं और बारहवीं पास करना अनिवार्य कर दिया है, साथ ही भाषा की श्रेणी से हिंदी को हटा दिया गया है। इसके खिलाफ रमेश हांसदा की ओर से Jharkhand हाईकोर्ट में मामला दर्ज किया गया है। इस मामले पर काफ़ी सुनवाई चल रही थी। आज भी यानी कि पाँच सितंबर को भी इस मामले पर सुनवाई हो रही थी। तो आज की सुनवाई का समरी क्या है, आपको डिटेल में बताते हैं। पाँच सितंबर की सुनवाई का समरी क्या है, तो यह मामला किसके बेंच में लगा है? यह केस जो है Jharkhand हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण के बेंच में यह मामला चल रहा है। Jharkhand की सरकार की तरफ से वकील कौन पेश हुए थे? सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता सुनील कुमार। और रमेश हांसदा की तरफ से कौन पेश हुए थे? अजीत कुमार। तो Jharkhand सरकार की ओर से कहा गया है कि यहाँ की भाषाओं को लोग समझे और इसे संरक्षित किया जा सके, इसलिए हिंदी को भाषा की श्रेणी से हटा दिया गया है और यहाँ की जनजातीय भाषाओं को प्रमोट करने का निर्णय लिया गया है। तो सुनील कुमार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के कई आदेशों का हवाला दिया गया, जिसमें राज्य सरकार ने स्थानीय भाषा के भाषा को विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल किया है। तो सुनील कुमार की तरफ से एग्जाम्पल दिया गया कुछ राज्यों का कि यहाँ पे जो यहाँ की स्टेट की भाषा है इसको प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल किया गया है। लेकिन आपको यह भी जानना जरूरी है कि Jharkhand की मुख्य भाषा की श्रेणी में हिंदी भी आता है और हिंदी बोलने वाले की संख्या अगर बात की जाए अप्रोक्स सिक्सटी परसेंट है। इसलिए हाईकोर्ट इस मामले को अच्छी तरह से सुन रहा है। आज बेसिकली भाषा पर आज विशेष रूप से चर्चा हुई थी। आज उसके बाद अगली सुनवाई कब मुकर्रर की गई है, तो अगली सुनवाई जो है सात सितंबर को फिर से सुनवाई का अगला डेट दिया गया है। इसमें क्या होता है, अगली सुनवाई जहाँ तक काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। उससे पहले Jharkhand सरकार की ओर से जो दसवीं और बारहवीं का प्रावधान किया गया है, इस पर भी हाईकोर्ट में जवाब मांगा गया है। इस पर भी Jharkhand सरकार ने हाईकोर्ट में जवाब सौंपा है। तो क्या सौंपा है कि इसमें झार यहाँ के जो निम्न वर्ग के लोग हैं इसको फायदा होगा। कैसे फायदा होगा या Jharkhand सरकार ही जाने, इसका जवाब Jharkhand हाईकोर्ट को सौंप दिया है। अब अगली सुनवाई सात सितंबर को मुकर्रर की गई है। सुनवाई कौन-कौन करेंगे? मुख्य न्यायाधीश रवि रंजन और सुजीत नारायण के बेंच में सुनवाई होगी। तो देखते हैं सात सितंबर का क्या अपडेट आता है। तब तक Jharkhand सरकार पर भरोसा नहीं, क्या करते हैं।